Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबाद की क्लासिक रेसिपी गोश्त और कद्दू की दालची की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत मज़ेदार बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मज़ेदार सा gosht kaddu ka dalcha। इसके लिए सबसे पहले हम दाल को बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर मैंने Tuwar Ki Dal ली है, आप चाहें तो चने की दाल का भी बना सकते हैं। इसको मैंने अच्छे से भिगा के रखा था आधे एक घंटे के लिए। अब हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। तो चार से पाँच विजिल होने के बाद में मैंने स्टोव की फ्लेम बंद कर दी थी। अब प्रेशर रिलीज़ हो गया है, दाल बहुत ही अच्छे से गल गई है, तो मैं इसको चम्मच से ही घोट रही हूँ। अब हमने दाल को साइड में रख देना है घोट के। अब हम dalcha बना लेंगे, गोश्त पका लेंगे dalcha के लिए। इसके लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम गोश्त लिया है, हड्डी वाला गोश्त लीजिए, इससे dalcha बहुत टेस्टी बनेगा। मेरे पास में प्याज छोटी है तो मैंने दो डाली है, अगर आपके पास में बड़े साइज़ की है तो एक प्याज डाल दीजिए। Ginger garlic paste ऐड करेंगे वन टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, टेस्ट के हिसाब से नमक और वन टेबल स्पून भर के Red chilli powder add करेंगे और वन टीस्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। और एक हाफ कप के जितना ऑयल डालेंगे और पहले इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पानी ऐड करेंगे तो बस एक कप के जितना पानी डाल दीजिए, क्योंकि गोश्त का भी पानी रिलीज़ होगा। और साथ में यहाँ पे मैं तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले रही हूँ, जिसको मैंने चौकोन कट करके रखा है। अब हम इसको सिर्फ गोश्त के ऊपर इस तरह से डाल देंगे टमाटरों को और लीड लगा के प्रेशर कुक कर लेंगे छः से सात विजिल होने तक। इतनी देर में कद्दू छील लिया है मैंने इस तरह से गोल्ड डायमंड पीसेस में, कद्दू यानी bottle gourd जो कि मीडियम साइज़ का था। इतनी देर में देखिए प्रेशर रिलीज़ हो गया है और टमाटर और प्याज अच्छे से गल गए हैं। इनको हमने भून लेना है इस तरह से। ये देखिए सारे अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हमने इसमें कद्दू डाल लेना है और कद्दू डाल के आपको प्रेशर कुक नहीं करना है, बस कद्दू डाल दीजिए। इसको अच्छे से मिक्स करके ढक के पाँच मिनट के लिए पका लीजिए। तो कद्दू जो है वो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट पक जाएगा। इतना ही हमने पकाना है, बाकी की कुकिंग इसकी दाल और खट्टे के साथ होगी। तो इस तरह से ढक दीजिए बस और पका लीजिए बस पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद में कद्दू जो है वो फिफ्टी परसेंट अच्छे से पक गया है। तो इस स्टेज पे हमने जो दाल को बॉईल करके रखा है वो इसमें ऐड करेंगे। दाल के साथ भी हमने गोश्त को और कद्दू को बस पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेना है, ताकि जो दाल का गोश्त का फ्लेवर है वो दाल में अच्छे से आ जाए। साथ में हम इसमें Curry leaves ऐड करेंगे और जब तक ये दाल पकती है हम इमली का रस निकाल लेंगे। तो ये हैंडफुल इमली है, इसका हमने अच्छे से जूस निकाल लेना है और इसमें हम dalcha में इसको ऐड कर देंगे। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए, अगर आपको गाढ़ी लगे तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और अब हाई फ्लेम पर इसको हमने दस मिनट के लिए पकाना है। साथ में हम इसमें तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और दस मिनट जैसे ही ये हाई फ्लेम पर पक जाएगा, हम स्टोव की फ्लेम लो करके इसको फिर से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम देकर पका लेंगे। साथ में hyderabadi Garam masala powder ऐड करेंगे क्वार्टर टी स्पून और कटा हुआ हरा धनिया यानी कोतमीर, और रख देंगे इसको दम पर। तो ये देखिए दस मिनट के बाद में बहुत ही अच्छे से इसका कलर आ गया है और तीरा भी आ गया और बहुत ही मज़ेदार dalcha बनके तैयार हो गया है।
इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है, ये देख सकते हैं आप। तो हैदराबादी दालचे को यूजुअली बघारे खाने के साथ में सर्व किया जाता है। बघारे खाने की रेसिपी अगर आप बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप देखकर बना सकते हैं दाल bagara khana dalche के साथ में। तो बहुत ही बेहतरीन मज़ेदार kaddu और gosht के dalcha की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको हैदराबादी क्लासिक रेसिपीज़ अच्छी लगती है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.